हाय गाइज, अगर आप एक all in one ink tank printer खरीदना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। आज हम बात कर रहे हैं one of the best ink tank all in one printer के बारे में। इन दो प्रिंटर में से आप कोई एक प्रिंटर कंसीडर कर सकते हैं। ये दोनों ही प्रिंटर काफ़ी नामी गिरामी हैं और ink tank all in one में इनका बहुत नाम है। पहला है एच पी का फोर वन ज़ीरो और दूसरा है कैनन का जी थ्री थाउजेंड। इन दोनों का आज हम कंपैरिजन करेंगे और देखेंगे कौन सा प्रिंटर है बेस्ट। आप देख रहे हैं BestWale, यहाँ मिलता है आपको शानदार कंपैरिजन, बेहतरीन रिव्यू। ऐसी वीडियोस पाते रहने के लिए चैनल को Subscribe जरूर कीजिए। दोनों प्रिंटर के शुरू करने से पहले हम बता दें कि दोनों की जो प्राइस है वो चेंज होती रहती है, इसलिए इन दोनों के लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है। वहाँ जाकर आप इनका लेटेस्ट प्राइस चेक कर सकते हैं और बाय करना चाहें तो बाय भी कर सकते हैं। ख़रीदने से पहले इनके रिव्यू ज़रूर पढ़िएगा। अब हम कंपैरिजन स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला प्रिंटर है एच पी का फोर वन ज़ीरो और दूसरा प्रिंटर है कैनन का जी थ्री थाउजेंड। दोनों के बीच में फंक्शनैलिटी की बात करते हैं तो दोनों ही एक ही फंक्शन पर काम करते हैं, यानी कि इंक टैंक प्रिंटर हैं और ऑल इन वन प्रिंटर हैं और स्कैन, कॉपी और प्रिंट तीनों काम ही कर सकते हैं। इंक टैंक यानी कि इनके अंदर एक टैंक जैसा सिस्टम मौजूद है जिसमें आप इंक को फिल करते हैं। इसके बाद दोनों में जो स्कैनर है वो फ्लैट बेड स्कैनर आता है, यानी कि पेज को आपको सीधा रखना पड़ता है स्कैन करने के लिए। इसमें जो प्रिंट आउटपुट है वो आपको कलर प्रिंट आउटपुट मिलता है, यानी कि इसमें आपको कलर प्रिंट मिलेगा। इसके अंदर डुप्लेक्स प्रिंटिंग की बात करते हैं तो डुप्लेक्स प्रिंटिंग का फंक्शन इसके अंदर है या नहीं, पहले बात करते हैं डुप्लेक्स प्रिंटिंग क्या होता है। मान लीजिए आपको एक पीडीएफ प्रिंट करना है जिसके दोनों तरफ आपको एक दो पेज प्रिंट करना है और दोनों तरफ एक ही पेज पर प्रिंट करना चाहते हैं, यानी कि आगे और पीछे, तो उसको कहते हैं डुप्लेक्स प्रिंटिंग। इन दोनों के ही अंदर आपको डुप्लेक्स प्रिंटिंग का फंक्शन नहीं मिलेगा, आपको खुद एक तरफ प्रिंट करके पेज को अपने आप से घुमाना पड़ेगा दूसरी तरफ प्रिंट करने के लिए। इसके बाद बात करते हैं डिस्प्ले का, तो इन दोनों के अंदर आपको डिस्प्ले एक में मिलता है और दूसरे में नहीं मिलता। एचपी के अंदर आपको एक छोटा सा डिस्प्ले मिलता है, डिस्प्ले से आपको क्लियर हो जाता है कि कितने पेजेस प्रिंट हो रहे हैं, रह गए हैं। तो इस तरीके का आपको एचपी में तो मिलता है, लेकिन कैनन के अंदर आपको कोई छोटा डिस्प्ले नहीं मिलता है। इसमें कनेक्टिविटी की बात करें तो आपके जो दोनों हैं वो वाईफाई से कनेक्ट हो सकते हैं, कंपनी का दावा है, और यूएसबी और एचपी का स्मार्ट ऐप आता है तो एचपी से कनेक्ट हो जाएगा, और कैनन के लिए कैनन सेल्फी ऐप आता है, उससे आप इसे कनेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद हम प्रिंट पर मिनट की बात करते हैं, यानी कि एक मिनट में कितने पेजेस प्रिंट कर सकते हैं। तो जो एचपी है वो आपका ब्लैक एंड वाइट पेज तकरीबन 7.5 यानी कि साढ़े सात पेज तक प्रिंट करेगा, और जो कलर है वो प्रति मिनट साढ़े साढ़े चार पेज तक प्रिंट करेगा। कैनन की बात बात करें तो 8.8 ब्लैक एंड वाइट पेजेस तक ही प्रिंट कर देगा और 5 कलर पेजेस प्रति मिनट ये प्रिंट करेगा। यहाँ पर जो पॉइंट है 8.8 ये एक लगभग अनुमानित दर है, ये चेंज होता रहता है जब आप जिस तरीके से प्रिंट करते हैं उस हिसाब से। इसके बाद कॉस्ट पर पेज की बात करते हैं तो ये जो कॉस्ट पर पेज होता है ये आईएसओ स्टैंडर्ड के हिसाब से तय किया जाता है, यानी कि ओरिजिनल पेजेस ओरिजिनल इंक के हिसाब से भाई कितना आपको पड़ेगा टोटल आप एक प्रिंट निकालेंगे तो।
तो आईएसओ स्टैंडर्ड के हिसाब से बात करते हैं तो जो एचपी का है, कंपनी का दावा है कि एचपी के अंदर आपको एक ब्लैक एंड वाइट प्रिंट 10 पैसे का पड़ेगा और एक कलर प्रिंट आपको 18 पैसे का पड़ेगा। कैनन के अंदर 9 पैसे का ब्लैक एंड वाइट और 32 पैसे का कलर प्रिंट। इसके बाद हम देखते हैं पेज साइज Support. तो इन दोनों के अंदर बहुत सारे पेजेस साइज Support करते हैं, जिसमें आप देख सकते हैं स्क्रीन पर दिखाया गया है। इसके बाद बात करते हैं ड्यूटी साइकिल की, यानी कि आइडियल कितना आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। ड्यूटी साइकिल क्या होता है कि प्रिंटर के लिए कंपनी कह देती है कि भाई आपको प्रिंटर में इतने पेजेस तक प्रिंट निकालना है या आपको इससे ज़्यादा पेजेस प्रिंट निकालना है। मान लीजिए कोई प्रिंटर है, आपको आपकी शॉप पर मान लीजिए कि बीस हज़ार पेजेस आपको मंथली निकालना पड़ता है और आप ऐसा प्रिंटर लाए हैं जो नॉर्मल घर के लिए इस्तेमाल का है, तो आप अगर उसमें बीस हज़ार पेजेस निकालेंगे तो प्रिंटर जो है वो बोल जाएगा, यानी कि इतना काम वो नहीं कर पाएगा। इस तरीके से कंपनी के द्वारा बताया जाता है। तो एचपी कंपनी में बताया है कि इसका जो आइडियल यूज़ है वो एक हज़ार पेजेस पर मंथ तक आप कर सकते हैं और कैनन में बताया गया है कि आपको इसमें 200 पेजेस से ज़्यादा यूज़ करना है। देखिए इसमें कंपनी ने क्लियर नहीं करा है तो मैं आपको बता दूं जो आइडियल यूज़ बताया है एचपी के लिए वो एक हज़ार एक हज़ार पेजेस प्रति माह का बताया है और कैनन कंपनी ने आइडियल यूज़ नहीं बताया, लेकिन ये बताया है कि आपको अगर 300 पेजेस से ज़्यादा ही इसको इस्तेमाल करना पड़ेगा। ये बताया अगर आप 300 पेजेस प्रति माह निकाल लेते हैं तो ये प्रिंटर आपके लिए, इसे आप यूज़ कर सकते हैं। होता क्या है असल में, मान लीजिए आप कोई प्रिंटर लाए और उसमें आपने एक दो प्रिंट निकाला, फिर छः महीने तक पड़ा रहा, फिर आप उसे छः महीने बाद उठा रहे हैं तो प्रिंटर अलग अलग टाइप के आते हैं। कुछ प्रिंटर में इंक सूख जाती है, कुछ में कुछ दिक्कत आ जाती है। तो इस तरीके से प्रिंटर का एक टाइप आता है कि भाई आपको किस तरीके का प्रिंटर ख़रीदना चाहिए। तो आप इसको देख सकते हैं, इसका रिव्यू भी आप एक बार चेक कर लीजिएगा, इसका आइडियल ड्यूटी साइकिल और आइडियल कितना प्रिंट इसमें हो सकता है, लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है, वहाँ से चेक कर सकते हैं। इसके बाद बात करते हैं प्रिंट रेजोल्यूशन की। दोनों के अंदर आप प्रिंट रेजोल्यूशन देख सकते हैं, four eight hundred into twelve hundred D P I का आपको कलर में मिलता है और कैनन में भी आपको इतना ही अप टू डी पी आई मिलता है। और इसके बाद बात करते हैं पेज यील्ड की, यानी कि एक कार्ट्रिज से आप कितने पेजेस तक प्रिंट कर पाएंगे। कंपनी का दावा है कि जो एचपी का प्रिंटर है वो आपको 4000 ब्लैक एंड वाइट प्रिंट तक दे सकता है और जो कलर पेजेस अगर आप निकालेंगे तो 8000 पेजेस तक आप प्रिंट निकाल सकते हैं। और कैनन कंपनी का दावा है कि 6000 ब्लैक एंड वाइट पेजेस आप निकाल सकते हैं और 7000 कलर पेजेस आप निकाल सकते हैं। यहाँ पर एक बात ध्यान रखिएगा, जो आपकी पेज यील्ड है यानी कि जो कार्ट्रिज है उसका प्राइस भी चेक करिएगा, वरना आप सोचेंगे भाई इसका ज़्यादा है या इसका कम है, तो आप पहले कार्ट्रिज का प्राइस भी चेक कीजिए, कहीं ऐसा ना हो कि ये महंगा हो कार्ट्रिज उसका तो वो बात वहीं पड़े, तो उसको आप एक बार चेक कर लीजिएगा।
इसके बाद वारंटी की बात करें तो दिखाया गया है ऑनलाइन की एक साल की वारंटी इसमें है। और प्राइस की बात करें तो प्राइस के लिए आप लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हैं, क्योंकि इनकी जो प्राइस है वो चेंज होती रहती है। और अब हम इन दोनों का एक ओवरऑल कंपैरिजन देख लेते हैं। तो दोनों का अब मैंने कंपैरिजन आपको दिखा दिया है, इसमें से आप देख सकते हैं कौन सा प्रिंटर आपके लिए बेस्ट है। आप कौन सा प्रिंटर खरीदना चाहेंगे, एचपी का या फिर कैनन का, कमेंट में लिखकर ज़रूर बताइएगा। दोनों के लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है, वहाँ जाकर आप चेक कर सकते हैं और ख़रीदने से पहले रिव्यू ज़रूर पढ़िएगा। आपने हमें इतना वक्त दिया इसके लिए शुक्रिया, और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा अगर आपको कोई सवाल है प्रिंटर से रिलेटेड तो कीजिएगा, हम कोशिश करेंगे उसका जवाब देने की। आपने इतना वक्त दिया इसके लिए शुक्रिया, और Subscribe करना ना भूलें। Thank you.